साथियों, चुनाव से पहले जब मैं Jhansi आया था, तब मैंने Bundelkhand की बहनों से कहा था कि बीते पांच वर्ष शौचालय के लिए थे और आने वाले पांच वर्ष पानी के लिए होंगे। बहनों के आशीर्वाद से हर घर जल पहुंचाने का अभियान तेजी से आगे बढ़ रहा है। यूपी और एमपी में ये Bundelkhand फैला हुआ है। ये Bundelkhand के सभी जिलों में पानी के स्रोतों का निर्माण करने और पाइपलाइन बिछाने का काम निरंतर जारी है। इस क्षेत्र में दस हजार करोड़ रुपए से अधिक की करीब 500 जल परियोजनाओं की स्वीकृति दी जा चुकी है। पिछले दो महीने में इनमें से करीब करीब तीन हजार करोड़ रुपए की परियोजनाओं पर काम शुरू भी हो चुका है। जब ये तैयार हो जाएगी तो इससे Bundelkhand के लाखों परिवारों को सीधा लाभ होगा। इतना ही नहीं, Bundelkhand में भूजल के स्तर को ऊपर उठाने के लिए Atal Bhujal Yojana पर भी काम चल रहा है। Jhansi, महोबा, बांदा, हमीरपुर, चित्रकूट और ललितपुर, इसके साथ साथ पश्चिम यूपी के सैकड़ों गांवों में जल स्तर को सुधारने के लिए 700 करोड़ रुपए से अधिक की योजना पर काम जारी है। साथियों, Bundelkhand के एक ओर बेतवा बहती है और दूसरी ओर केन नदी बहती है। उत्तर दिशा में मां यमुना जी हैं, लेकिन स्थितियां ऐसी हैं कि इन नदियों के पानी का पूरा लाभ पूरे क्षेत्रों को नहीं मिल पाता है। इस स्थिति को बदलने के लिए भी केंद्र सरकार निरंतर प्रयास कर रही है। केन बेतवा नदी लिंक परियोजना में इस क्षेत्र के भाग्य को बदलने की बहुत ताकत है। इस दिशा में हम दोनों राज्य सरकारों के साथ लगातार संपर्क में हैं, काम कर रहे हैं। मुझे पूरा विश्वास है कि एक बार जब Bundelkhand को पर्याप्त जल मिलेगा तो यहां जीवन पूरी तरह से बदल जाएगा।